हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। ये हमारी Python सीरीज की एट वीडियो होने वाली है। आज की वीडियो में हम लोग एक बेसिक चीज के बारे में बात करने वाले हैं जिसके यूज करके आप Python के जो कॉन्सेप्ट है उसको समझ सकते हो। अगर आपको कोई दिक्कत आती है, आपको कुछ समझ नहीं आता तो आप documentation पढ़ सकते हो। और आज की वीडियो में मैं Python के हेल्प जो होती है, जो हेल्प ऑप्शन होता है Python का, उसको एक्सप्लोर करके आपको बताने वाला हूँ। काफ़ी अच्छा एक ऑप्शन होता है Python में। अगर आपके पास इंटरनेट अवेलेबल नहीं है तो उसका यूज़ करके आप आपकी एरर को फिक्स कर सकते हो। आप देख सकते हो कि Python के उस वर्जन में क्या-क्या चीज़ अवेलेबल है। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है Python हेल्प। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज की वीडियो को। हाँ तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमारे डेस्कटॉप पे आ चुका हूँ और अभी क्या करूँगा, अब मैं यहाँ पर हमारा Python का आईडीएलई को ओपन कर दूंगा। और आईडीएलई में हमने अभी तक के जितने भी प्रोग्राम हमारे वो सारे आईडीएलई में परफॉर्म किए। और आज की वीडियो में हम बात करने वाला Python हेल्प ऑप्शन की। तो अभी तक हमने काफ़ी सारी चीज़ों पर बात कर ली है और अगर आपको किसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ चीज़ समझ नहीं आ रही है या फिर हो सकता है कि जब आप कोडिंग करो, programming करो, तो आप कोई एरर को एनकाउंटर कर सकते हो आपके प्रोग्राम में। तो आपको क्या होगा, आप वीडियो देखोगे, गूगल पे सर्च करोगे। अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है तो मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप आपकी एरर को बिना इंटरनेट के सॉल्व कर सकते हो, वो भी आपके सिर्फ Python इंस्टॉल होना चाहिए आपके पीसी या लैपटॉप में। तो अभी क्या करूँगा, Python के Python को चलाने के लिए सिंपली आप Python शेल का यूज़ कर सकते हो या फिर आप Python एक्सेस करने के लिए आपका टर्मिनल भी ओपन कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर हमारा टर्मिनल ओपन करा और अगर मैं इधर Python हाइफन हाइफन वर्जन लिखूंगा तो हमारे पास Python का लेटेस्ट वर्जन आएगा। और सिंपली मैं हमारे टर्मिनल का यूज़ करके भी Python को यूज़ कर सकता हूँ। जैसे कि अगर मैं लिखता हूँ प्रिंट हेलो Python, तो यहाँ पे सिंपली हमारा Python यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा। और इस तरह से आप वो टर्मिनल का भी यूज़ कर सकते हो। आज की वीडियो में मैं शेल का यूज़ करके आपको हेल्प विंडो को एक्सेस करना सिखाने वाला हूँ। तो हेल्प विंडो को एक्सेस करने के लिए सिंपली मैं अगर यहाँ पर हेल्प लिखकर एक फंक्शन जैसा क्रिएट कर दूंगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा हेल्प Python का ओपन हो गया है। और इसमें काफ़ी सारी चीज़ें आप सर्च कर सकते हैं, जैसे मॉड्यूल्स, कीवर्ड्स, सिंबल्स और टॉपिक्स, और ये सब चीज़ वो रिटर्न कर देगा जो उस वर्जन में अवेलेबल है। तो 3.12 के अंदर Python के आप देख सकते हैं काफ़ी सारे हमारे पास यहाँ पर मॉड्यूल्स अवेलेबल है। जैसे कि आने वाली वीडियोस में हम एच टी एम एल जैसे मॉड्यूल्स के बारे में बात करेंगे, जेसन के बारे में बात करेंगे और भी काफ़ी सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे हमारी इस यूट्यूब चैनल पर। तो इस तरह से आप मॉड्यूल सर्च कर सकते हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें कर, सर्च कर सकते हैं, जैसे कि कीवर्ड्स, सिंबल्स। जैसे कि अगर मैं यहाँ पर आपको की वर्ड्स सर्च करके दिखाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फॉल्स, क्लास, फ्रॉम, और ये काफ़ी सारे कीवर्ड्स हमारे पास अवेलेबल्स हो गए। ये वही कीवर्ड्स है जिसको आप एज अ वेरिएबल जैसे आप असाइन नहीं कर सकते। जैसे कि अगर आपको कोई वेरिएबल असाइन करना है तो आप ऐसा कोई वेरिएबल का नाम नहीं रख सकते जो कि एक कीवर्ड है या फिर वो एक मॉड्यूल है। कोई आपको एक वेरिएबल का नाम रखना है तो आप वेरिएबल का नाम continue, class, global, import, lambda, not, finally, except, ये सब आप नहीं रख सकते। आपको इस बातों का ध्यान रखना पड़ेगा।
और अब हम बात करें टॉपिक्स की, तो हमारे पास इधर टॉपिक्स का भी एक ऑप्शन आता है। तो टॉपिक्स क्या होगा, टॉपिक्स वो होगा जो हम हमारी वीडियो से बात करने वाले हैं, जैसे कि assertion, assignment, attributes, binary, boolean, call, और काफ़ी सारे इसमें टॉपिक्स है, जैसे कि लिस्ट हो गया, और यहाँ पर हमारा एक और आएगा डिक्शनरी भी होगा। जैसे अगर मैं यहाँ पर डिक्शनरी बताऊँ, डिक्शनरी हो गया और लिस्ट हो गया और सेट भी यहाँ पर होगा। तो सेट और लिस्ट और सब इसमें आ जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ पर लिस्ट, यहाँ पर अगर मैं लिखूँ लिस्ट और एंटर प्रेस करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर मैं ये देखो ये 90 वर्ड्स आ गया। जैसे मैं इधर डबल क्लिक करूँगा तो यहाँ पर लिस्ट से रिलेटेड जो भी चीज़ है, जो भी टॉपिक है और जो भी ऑपरेशंस है वो सब आपके सामने आ जाएंगे। जैसे कि इंडेक्स, और इंडेक्स में आपको यहाँ पर आई की जगह आपको इंडेक्स रखना है 0 1 2, इस तरह से आप स्लाइस कर सकते हैं। डिलीट स्लाइस का यूज़ करके आप आपकी लिस्ट को एम्प्टी कर सकते हैं। और काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर आ गई है जो हमने हमारी वीडियोस में बात करी थी, pop, insert, remove, reverse, copy, clear. तो इन सब चीज़ों से भी आप आपकी एरर को रिजॉल्व कर सकते हैं। आई होप आपको बातें समझ आ रही होगी, और आपको कुछ भी समझ नहीं आता तो आप हमारी वीडियोस देख सकते हैं और आप नीचे कमेंट करके बता सकते हैं मुझे, और आने वाली वीडियोस में आपको ये सारे टॉपिक्स कवर अप मिलने वाले हैं। तो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो से हम हमारे Python को IDE पे स्टार्ट करने वाले हैं, यानी हम Python के कोड अब IDE पे लिखने वाले हैं। आज की वीडियो में ये शेल की लास्ट वीडियो थी जिसमें हम शेल का यूज़ कर रहे थे, Python शेल का। वीडियो कैसी लगी आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो इंटरेस्टिंग लगी है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसी और programming से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए। और आपने अगर Python की प्लेलिस्ट को एक्सेस नहीं किया है तो जल्दी से जाकर Python की प्लेलिस्ट को भी जाके चेकआउट कीजिए और Python की प्लेलिस्ट को सेव कर लीजिए ताकि Python की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। तो बस गाइज मिलते हैं आपको Python की एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।